नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। इस बार का विधानसभा चुनाव बेहद ही खास होने वाला है। वो इसलिए क्योंकि ऐसा पहली दफा होगा जब बिहार में कोरोना संकट के बीच चुनाव होगा, लेकिन इसके साथ जितने भी प्रत्याशी हैं उनकी मुसीबतें भी बढ़ती नजर आ रही हैं, क्योंकि उनके पास सबसे बड़ी चुनौती है कि बिना फील्ड में उतरे, बिना भीड़ इकट्ठा किए कैसे वो लोगों तक अपनी बातों को पहुंचाएंगे और कैसे वोट की अपील करेंगे। इसी बीच जिस तरह से चुनाव आयोग नए नए फैसले ले रहा है, एक और फैसला कि अब चुनाव आयोग ये लिस्ट तैयार करेगा कि किन मैदान में कौन से प्रत्याशी उतरेंगे और कैसे वो सभा को संबोधित करेंगे, क्योंकि इससे पहले जितने भी मैदान हैं प्रत्याशी अपने हिसाब से मैदान का सिलेक्शन करते थे, वहां पर जमावड़ा लगाते थे, लोगों तक अपनी बातों को पहुंचाते थे, लेकिन सब पर क्वेश्चन मार्क्स लग गया है। वो इसलिए क्योंकि जिस हिसाब से कोरोना संकट है, ऐसे में सोशल डिस्टेंसिंग को भी फॉलो करना है और तमाम तरह के प्रोटोकॉल का भी इस्तेमाल करना है, और ऐसे में जितने भी छोटे मैदान हैं उनको साइड कर दिया गया है और चुनाव आयोग की तरफ से जो लिस्ट बताया गया है उसमें जो मैदान का जिक्र होगा सिर्फ उसी मैदान में प्रत्याशी जमावड़ा लगा सकते हैं। विधानसभा चुनाव में इस बार उम्मीदवारों को अपने क्षेत्र के किसी भी सामान्य मैदान में चुनावी सभा की इजाजत नहीं होगी। चुनावी सभा के लिए प्रत्येक जिले में मैदानों की सूची तैयार की जा रही है। चुनाव आयोग से अधिसूचित मैदानों में ही चुनाव प्रचार कार्यक्रम या फिर सभा की अनुमति दी जा सकेगी। ऐसा कोरोना संक्रमण के खतरे को देखते हुए किया जा रहा है। आयोग ने सभी जिलों में उपलब्ध मैदानों की क्षमता और रकबा के संबंध में रिपोर्ट की तलब की है। कोरोना संक्रमण के खतरे को देखते हुए चुनाव आयोग ने कड़ा निर्णय लिया। इस बार प्रत्याशी मनचाहे मैदान में चुनावी सभा का आयोजन नहीं कर सकेंगे। हर जिले में सोशल डिस्टेंसिंग के साथ चुनावी सभा कराने लायक मैदानों की सूची तैयार की जा रही है। प्रत्याशियों को उन्हीं मैदान में चुनावी सभा की छूट होगी जहां सोशल डिस्टेंसिंग के साथ सभा में उपस्थित लोगों की भागीदारी सुनिश्चित हो सके। चूंकि सोशल डिस्टेंसिंग के तहत दो व्यक्ति के बीच कम से कम दो गज की दूरी आवश्यक है, इसलिए माना जा रहा है कि सभा के दौरान लगने वाली कुर्सियों में करीब 36 वर्ग फीट की दूरी आवश्यक है। उत्तर बिहार में ऐसे मैदानों की संख्या काफी सीमित है। इस कारण राजनीतिक दल और प्रत्याशियों के पास सभा के लिए मैदान चुनने का अधिक विकल्प उपलब्ध नहीं होगा। चुनाव आयोग के निर्देश पर जिलों में निर्वाचन विभाग सक्रिय है। अपर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी गोपाल मीणा ने सभी जिलों को उपलब्ध मैदान का रकबा के साथ सूची और रिपोर्ट देने को कहा है, ताकि राजनीतिक दलों की मांग पर शामिल होने वाले समर्थकों की अनुमानित संख्या के आधार पर मैदान आवंटित की जा सके।
तो इस बार का विधानसभा चुनाव काफी चुनौती भरा हो सकता है उम्मीदवारों के लिए। ये कठोर चुनौती है, वो इसलिए क्योंकि अपने मन चाहे मैदान में वो सभा को संबोधित नहीं कर पाएंगे, बल्कि जो चुनाव आयोग लिस्ट में तैयार करेगा उस मैदान में ही वो सभा को आयोजित कर पाएंगे। ऐसे में कहीं ना कहीं लोगों को जुटाने में भी तकलीफ होगी। सोशल डिस्टेंसिंग को भी फॉलो करना है, कोरोना के खतरे से बचते हुए चुनावी सभा को भी संबोधित करना है। तो तमाम तरह के जो सवाल हैं, जो मुसीबतें हैं, वो इस वक्त उम्मीदवार के साथ हैं। ऐसे में इस बार का जो चुनाव है वो उम्मीदवारों के लिए तो खास है ही, लेकिन कहीं ना कहीं मुसीबत वाला भी है। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।